हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है GSM Rakesh चैनल पर। आज हमारे पास एक रियलमी का फ़ोन है जो कि एक शॉपकीपर के पास से आया है। ये फ़ोन कम्प्लीटली डेड है। कस्टमर ने इधर उधर दिखाया भी है बट रिपेयर नहीं हो पाया। तो देखेंगे ये रिपेयर क्यों नहीं हो पाया, स्टेप बाय स्टेप चेक करेंगे। और ये फ़ोन डेड है, मेरे लिए ये नहीं पता कि किस तरीके से ये डेड हुआ है। तो हम स्टेप बाय स्टेप लेके चलेंगे। सबसे पहले हम मल्टीमीटर से शॉर्टिंग चेक करेंगे बैटरी कनेक्टर पर। तो कोई भी शॉर्टिंग दिखाई तो दे नहीं रहा, ओएल दिखा रहा है। एक बार जीआर भी चेक चेक कर लेते हैं। जीआर चार सौ के करीब आ रहा है, ठीक है। तो बैटरी का वोल्टेज भी चेक कर लेते हैं, वोल्टेज कितना है। इससे हमारे लिए ये पता चल जाएगा कि बैटरी डिस्चार्ज तो नहीं है और शॉर्ट तो नहीं है फ़ोन। शॉर्ट तो मल्टीमीटर से भी चेक हो गया, थ्री पॉइंट सेवन वोल्ट है, बैटरी चार्ज है। बैटरी से भी पता चल जाता है हमारी secondry line शॉर्ट होता है कभी कभार, तो बैटरी डाउन मिलता है। तो बैटरी भी चार्ज है, बैटरी कनेक्टर पर कोई भी शॉर्टिंग भी दिखाई नहीं दे रही है। अब यहाँ पर हम स्टेप बाय स्टेप चलने वाले हैं। मल्टीमीटर का काम ख़त्म हो गया। अब हम डीसी मशीन से चेक करेंगे ये एम्पियर क्या ले रहा है। ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल होने वाली है आपकी। तो सबसे नीचे वाली पे रीडिंग देखना, मैं पावर बटन दबा रहा हूँ, यहाँ पर जीरो जीरो आ रहा है, कोई भी रीडिंग नहीं मिल रहा है। इससे हमारे लिए पता चलता है कि इसमें जो वोल्टेज दे रहे हैं हम वो पावर की काम नहीं कर रही है, यानी कि इसकी पावर आईसी काम नहीं कर रही है, या फिर हमारा पावर की ख़राब है, या हमारा पावर आईसी काम नहीं कर रहा, या फिर हमारा पावर बटन ख़राब है। तो पीछे की साइड्स पर मुझे लगता है चार्जिंग सेक्शन पर कुछ काम किया है। तो एक बार हम पहले ये देख लेते हैं इस फ़ोन में चार्जिंग सेक्शन पर कि हमारा बीपीएस बनना है या नहीं बनना है, क्योंकि इस चार्जिंग सेक्शन पर काम किया है तो कहीं ना कहीं यहीं पर फॉल्ट हो सकता है। अब मेरे लिए तो नहीं पता क्योंकि मैं आपके सामने लाइव ही वीडियो बना रहा हूँ। तो वोल्टेज चेक करेंगे, यहाँ पर हमारा जो बीपीएच का कॉइल है, ये वाला बीपीएच का कॉइल है, ये वाला, तो हमारे लिए कोई भी वोल्टेज नहीं मिल रहा। एक हमारा ये कॉइल है, यहाँ पर हमारा इस पर बैटरी का वोल्टेज आता है, बैटरी का वोल्टेज आ रहा है बट हमारा बीपीएच नहीं बनना है। अब ये बीपीएच को नहीं बनना, हो सकता है ये शॉर्ट भी हो सकता है, या फिर हमारी चार्जिंग आईसी भी ख़राब हो सकता है, उसकी वजह से ये प्रॉब्लम आ रहा है। तो यहाँ पर देख सकते हैं शॉर्टिंग दिखा रहा है। एक बार मैं बजर मोड में दिखाता हूँ, बीप मोड में, हाँ देख सकते हैं बीप आ रहा है। तो ये इसका जो बीपीएच लाइन है वो शॉर्ट है। अब बहुत सारे लोग इस वीडियो को छोड़कर चले जाएंगे क्योंकि बीपीएच आ, सारे लोग जानते हैं बीपीएच को, बट इसका जो फॉल्ट है वो अलग है। और इसमें आपको एक चीज़ बताऊंगा जो कि आपको विदाउट कॉयल विदाउट आईसी निकाले पता चल जाएगा कि आईसी ख़राब है या फिर हमारा बीपीएच लाइन शॉर्ट है। हम यहाँ पर रोजिन पेन यूज करने वाले हैं। रोजिन लगाने के लिए हमेशा आपने ज़्यादातर देखा होगा कि हमारा बीपीएच लाइन शॉर्ट है तो कोई ना कोई कैपेसिटर या फिर डायबोर्ड ख़राब निकलता है, बट ये क्लियर नहीं है। मैं क्यों बोल रहा हूँ ये क्लियर इसलिए नहीं है, हमारा बीपीएच लाइन शॉर्ट है तो हमारा चार्जिंग आईसी भी शॉर्ट हो सकता है, या फिर हमारा जो आउट वोल्ट जा रहा है तो उससे भी हो सकता है। ज़्यादातर हमारा आउट वोल्ट शॉर्ट होता है, आईसी शॉर्ट कम होता है। तो यहाँ पर रोजिन लगा लिया है। अब यहाँ पर मैं आपको एक ऐसी ट्रिक बताऊंगा, ध्यान से देखना है। यहाँ पर मैं शॉर्ट कलर यूज कर रहा हूँ। यहाँ पर मैं बीपीएच के आउटलाइन पर पहले कनेक्ट करूँगा। ये देख सकते हैं ये आउटलाइन है इधर, इस पर कनेक्ट करता हूँ तो देख सकते हैं कॉयल कर कॉयल पर रोजिन है वो मेल्ट हुआ है। इससे हमारे लिए पता चलता है कि हमारी आउटलाइन शॉर्ट नहीं है, हमारा बीपीएच लाइन शॉर्ट नहीं है, हमारे शॉर्ट है वो हमारी आईसी की तरफ। अब आईसी तरफ कोई कंपोनेंट होगा तो वो शॉर्ट हो सकता है। तो अब हम कॉयल के दूसरी तरफ लगाने वाले हैं। अब दूसरी तरफ लगाएंगे तो कोई ना कोई कंपोनेंट या फिर आईसी के पास मेल्ट होगा। तो देख सकते हैं आईसी मेल्ट हुआ है, क्योंकि इसके आउटलाइन पर मुझे लगता है कि कोई कैपेसिटर था नहीं, अगर है भी तो यहाँ पर रिमूव किया हुआ है किसी ने। तो देख सकते हैं हमारी जो चार्जिंग आईसी शॉर्ट है इस कंडीशन में। अब आपको इससे सीखने के लिए मिला होगा कि विदाउट कॉयल के हम कैसे चेक कर सकते हैं कि आउटलाइन हमारी शॉर्ट है या फिर इनलाइन। तो अब मैं माइक्रोस्कोप से दिखाता हूँ, देख सकते हैं ये हमारी आईसी है, ये शॉर्ट हुआ है। तो आप विदाउट कॉयल के निकाले भी चेक कर सकते हैं कि आपकी आउटलाइन शॉर्ट है या फिर आपकी इनलाइन। तो इनलाइन शॉर्ट होगा, बीपीएच की लाइन पर लगाएंगे तो कॉयल मेल्ट होगा। अगर इनलाइन शॉर्ट नहीं होगा, बीपीएच की लाइन पर लगाते हैं तो आपके जो कंपोनेंट लगे हैं वो मेल्ट होंगे। यहाँ पर हम नॉच पेन जो नॉच पॉइंट है उसको स्क्रैच कर लेते हैं, हमारे लिए याद रहे कि आईसी किधर की तरफ लगा हुआ है। ये बी क्यू आई सी है, बट यहाँ पर आ, ये कोडेड शायद लिखा हुआ है इस पर। तो इस आईसी को मैंने निकाल लिया है। अब हम इस आईसी को हम किसी भी मदरबोर्ड में से लगा सकते हैं, क्योंकि ये आईसी आपको बहुत सारे मदरबोर्ड में मिल जाती है। जैसे कि पुराना फ़ोन आपके पास पड़ा होगा रेडमी फाइव ए, तो फाइव ए में भी ये आईसी मिल जाता है। तो मैं रेडमी फाइव ए से ही निकाल के लगाऊंगा। Redmi Y one, Y one lite, Oppo, Vivo, बहुत सारे फ़ोनों में ये आईसी आपको मिल जाती है बी क्यू नाम से। अब यहाँ पर इसको रिवॉल्विंग करेंगे, इसके पैड को रिवॉल्विंग करेंगे। रिवॉल्विंग करने का तरीका बहुत सिंपल सा बताने वाला हूँ यहाँ पर आपको।
आयरन को लेना है, थोड़ा सा शोल्डर आयरन पर, और इसकी जो सारी बॉल को कनेक्ट टच कर देना है, टच करते चले जाना है इस तरीके से। अगर आप इसको पैड को रिवॉल्विंग नहीं करेंगे आयरन से या फिर आईसी को रिवॉल्विंग नहीं करेंगे तो ये प्रॉपर नहीं बैठेगा आईसी, और आपका जो पीपीएस लाइन है या फिर चार्जिंग सेक्शन है वो काम नहीं करेगा। तो इस तरीके से आप इजीली तरीके से रिवॉल्विंग कर सकते हैं। देख सकते हैं कितनी आसानी से रिवॉल्विंग ये हो रहा है। यहाँ पर पैड रिवॉल्व हो रहा है, आईसी रिवॉल्व नहीं कर रहा हूँ। आप आईसी भी रिवॉल्विंग कर सकते हैं। तो देख सकते हैं कितनी आसानी से रिवॉल्विंग हो चुका है हमारा आयरन से ही। तो अब हम आईसी लगाने का प्रोसेस स्टार्ट करते हैं। मैं कोशिश करता हूँ हर वीडियो में आपको कुछ ना कुछ नया आपको सिखाऊँ या फिर कुछ ट्रिक दूँ। बस आप चैनल को सब्सक्राइब करके रखना, क्योंकि आप चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते, वीडियो देखकर चले जाते हैं, लाइक भी नहीं करते बहुत सारे लोग। तो व्यू आता है हमारी वीडियो पर पाँच हज़ार के करीब और लाइक आता है हमारे वीडियो पर दो सौ के करीब। तो कितना कम लाइक आता है, आप लोग भाई लाइक भी नहीं करते, चैनल को सब्सक्राइब भी नहीं करते। कुछ गलतियां हैं तो वो आप कमेंट करके बताइए, मैं उस चीज़ को सुधारूंगा। तो प्लीज़ आप उस व्यू के हिसाब से थोड़ा सा लाइक दिया करें, जो कि हमारे लिए भी मोटिवेट होने के लिए मिले। तो यहाँ पर हमारी जो आईसी है वो लग रही है, देख सकते हैं ये फाइव ए में से निकाला था ये आईसी मैंने। बहुत सारी फ़ोनों में निकल आता है, ऐसा नहीं है। इसकी सीरीज़ बाई सीरीज़ चेक कर सकते हैं। अगर नंबर मैच नहीं खा रहा है तो सीरीज़ इसकी जो लाइन है वो पैड है, वो कौन से पैड किस तरफ है और किस काम का है, आप इस मैटिंग में देखकर आप आईसी को लगा सकते हैं। आईसी लग चुकी है, यहाँ पर हम क्लीन करेंगे और फ़ोन को ऑन करके देखेंगे और शॉर्टिंग भी चेक करेंगे। पहले हम पर हमारा बीप आ रहा था तो वो बीप आएगा या नहीं आएगा। आईसी देख लेना चारों तरफ सारे पैड है वो कनेक्टेड होना चाहिए। अगर कनेक्टेड नहीं है तो फ़ोन ऑन नहीं होगा या फिर ऑन हो जाएगा, चार्जिंग नहीं चलेगा, चार्जिंग में एरर आ सकता है या फिर कुछ भी प्रॉब्लम आ सकता है। थोड़ा सा ठंडा होने के बाद इसको हम क्लीन कर लेते हैं। क्लीन करने के बाद हम चेक करेंगे फ़ोन को कि फ़ोन में जो प्रॉब्लम थी शॉर्टिंग की वो ठीक हो पाई है या नहीं हो पाई है। तो अब चेक कर लेते हैं। हमारा ये मदरबोर्ड है, हमने अच्छे से क्लीन कर लिया है। तो यहाँ पर हम मल्टीमीटर से चेक करेंगे इसकी जो रीडिंग है वो क्या मिल रहा है। पहले बीप आ रहा था यहाँ पर, तो देख सकते हैं कोई भी बीप नहीं आ रहा। एक बार हम इसका जीआर चेक कर लेते हैं और रीडिंग भी, तो देख सकते हैं चार सौ बयासी आ रहा है। थोड़ा सा मदरबोर्ड अभी हीट भी है और आप इस लाइन इस चीज़ को शॉर्ट ना समझे। मैं भी कंफ्यूज हुआ था कि पाँच सौ के करीब रीडिंग मिल रहा है, बट ये प्रॉब्लम मल्टीमीटर का है। ये बाबा का मल्टीमीटर प्रॉपर रीडिंग नहीं दिखा रहा, हंड्रेड ये एक हज़ार से नीचे की। मैंने दूसरे मल्टीमीटर से चेक किया दूसरे शॉप पर जाकर, तो इसमें एक हज़ार के करीब रीडिंग आ रहा था। तो रीडिंग में ये प्रॉपर नहीं काम कर रहा है ये मल्टीमीटर, इसका भी मैंने आपको बता दिया है। फ़ोन ऑन करके देख लेते हैं।
हमारा फ़ोन है वो यहाँ पर हाँ ऑन हो चुका है, ऑन हो रहा है। आप लोगों को बता देता हूँ, ये मैं वॉइस ओवर बाद में कर रहा हूँ इस वीडियो में। ये वीडियो कंप्लीटेड नहीं है अभी, इसमें बहुत सारी अभी इस फ़ोन में प्रॉब्लम रह गया है। कौन कौन सी प्रॉब्लम रह गया उसे देखने के लिए इस वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और नेक्स्ट नेक्स्ट वीडियो को वेट कर लेना। तो फ्रेंड बहुत जल्द हम नेक्स्ट पार्ट इसका लेके आने वाले हैं। Thank you.